हेलो फ्रेंड, मैं हूं एहसान और आप देख रहे हैं tech to Ahsan channel. Friend, इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं टॉप अपकमिंग स्मार्टफोन जो जुलाई में लॉन्च हो सकते हैं। और फ्रेंड, कुछ फ़ोन हमारे लिस्ट में ऐसे भी हैं जो कुछ लॉन्च हो चुके हैं मगर इनकी सेलिंग अभी चालू नहीं हुई है। और फ्रेंड, हम इस लिस्ट में बताएंगे आपको लो बजट से लेकर फ्लैगशिप लेवल तक के स्मार्टफोन। तो चलिए इस वीडियो को हम स्टार्ट करते हैं। सो फ्रेंड, हमारे अपकमिंग स्मार्टफोन की लिस्ट में पहले नंबर का जो फ़ोन है Tecno Spark Go 2021 होने वाला है। तो फ्रेंड, ये 1 जुलाई को लॉन्च हो चुका है और इसकी सेलिंग कुछ टाइम बाद हो जाएगी स्टार्ट। आप इसे फ्लिपकार्ट या अमेज़न से जाके परचेस कर सकते हैं। तो फ्रेंड, मैं इसकी कुछ स्पेसिफिकेशन बता देता हूँ आपको और आप लिंक डिस्क्रिप्शन में है, वहाँ से जाके भी चेकआउट कर सकते हैं। पहले हम प्रोसेसर की बात कर लेते हैं। तो इसमें ए ट्वेंटी का मीडिया टेक का हेलियो चिपसेट लगा हुआ है। और फ्रेंड, इसमें कैमरा प्राइमरी कैमरा है 12 मेगापिक्सल का और फ्रेंड जो हमारा सेल्फी कैमरा है 8 मेगापिक्सल का। और इसकी बैटरी 5000 एम ए एच की बैटरी होने वाली है और इसकी रैम रोम है टू जी बी और बत्तीस जी बी। ये फ़ोन आपको सात हज़ार दो सौ, दो सौ या फिर साढ़े सात हज़ार के अंदर में फ्लिपकार्ट या अमेज़न में आपको मिल जाएगा। आप लिंक डिस्क्रिप्शन में है, वहाँ से जाके चेकआउट कर लेना। और फ्रेंड, अब हमारे सेकेंड नंबर के स्मार्टफोन है जो इससे थोड़ा हाई रेंज में है और फ्रेंड वो सैमसंग का है। तो फ्रेंड, सेकंड नंबर का हमारा जो फ़ोन है वो Samsung F22 है और इसकी लॉन्चिंग डेट है 6 जुलाई और ये 6 जुलाई को लॉन्च हो चुका है और इसकी, इसकी सेलिंग 12 तारीख से चालू होने वाली है। तो फ्रेंड, मैं भी इसकी लिंक भी डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, तो आप वहां से जाके इसे भी परचेस करना चाहते हैं तो परचेस कर सकते हैं। और अब इसकी स्पेसिफिकेशन की बात कर लेते हैं। तो इसमें क्वाड कैमरा हमें देखने को मिलता है जिसमें 48 मेगापिक्सल का मेन कैमरा है। और फ्रेंड, जैसा कि आपको पता है सैमसंग के जो स्मार्टफोन होते हैं उनका डिस्प्ले बहुत अच्छा होता है। तो इसमें भी हमें super AMOLED full F H D plus display देखने को मिलेगा विथ 90 हर्ट्ज डिस्प्ले के साथ में। और फ्रेंड, इसकी प्राइस होने वाली है साढ़े बारह हज़ार लगभग। फ्रेंड्स, हमें इसमें छह हज़ार एम एच की बैटरी देखने को मिलेगी और इसमें प्रोसेसर है मीडियाटेक का जी एट्टी प्रोसेसर इसमें लगा हुआ है। अब हमारे अपकमिंग स्मार्टफोन की लिस्ट में थर्ड नंबर की लिस्ट में है Oneplus Nord 2। Friend, OnePlus की साइड से इस महीने में हमें एक स्मार्टफोन देखने को मिल सकता है जिसका नाम है Oneplus Nord 2। और फ्रेंड, इसमें हमें 1200 का डायमेंसिटी चिपसेट देखने को मिलेगा और इसमें ट्रिपल कैमरे होने वाले हैं। जो हमारा प्राइमरी कैमरा है फोर्टी सिक्सटी फोर मेगापिक्सल का कैमरा है। अब मैं आपको बता दूं, इसकी लॉन्चिंग डेट है मिड जुलाई में यह फ़ोन लॉन्च हो सकता है। और फ्रेंड अब हमारे फोर्थ नंबर की लिस्ट, फोर्थ नंबर का स्मार्टफोन है ओप्पो के साइड से है। ओप्पो का फ़ोन भी हमें इस महीने में देखने को मिल सकता है। तो फ्रेंड ओप्पो की रेनो सीरीज़ में हमें रेनो 6 और Reno 6 Pro देखने को मिल सकता है। इसकी लॉन्चिंग डेट भी कंफर्म हो चुकी है, 14 जुलाई को यह मोबाइल लॉन्च हो जाएगा। और फ्रेंड अब हमारे अपकमिंग स्मार्टफोन की फिफ्थ लिस्ट में है आसूस का 8Z और 8z flip. Friend Asus के फ़ोन गेमिंग फ़ोन होते हैं और ये इस फ़ोन में भी प्रोसेसर बहुत दमदार होने वाला है। फ्रेंड इसमें हमें स्नैपड्रैगन का 800 880 प्रोसेसर देखने को मिलेगा। अब हम बात कर लेते हैं हमारे अपकमिंग स्मार्टफोन की के साथ में। अपकमिंग स्मार्टफोन की लिस्ट में सिक्स नंबर पे आता है पोको का F3 GT और इसका डिस्प्ले होने वाला है 6.6 इंच का full H D S AMOLED display with 120 hertz refresh rate के साथ। फ्रेंड इसका 64 मेगापिक्सल का ट्रिपल कैमरे का सेटअप देखने को मिलेगा, जो हमारा फर्स्ट है 64 मेगापिक्सल का मेन लेंस और सेकंड का है 8 मेगापिक्सल का वाइड एंगल लेंस और हमारा थर्ड में आता है मैक्रो का 2 मेगापिक्सल का लेंस। मिड जुलाई में ये हमें देखने को मिल सकता है। और फ्रेंड इसकी समथिंग प्राइस होने वाली है उन्नीस हज़ार से बीस हज़ार के बीच में। तो फ्रेंड अब हमारे अपकमिंग स्मार्टफोन की लिस्ट में सेवन्थ नंबर पे आता है रियलमी का फ़ोन। तो फ्रेंड हमें रियलमी के भी फ़ोन में, रियलमी की साइड से भी इस महीने में हमें एक या दो फ़ोन देखने को मिल सकते हैं। और फ्रेंड आपको तो पता ही कि रियलमी अपने रियलमी हर महीने में या फिर एक महीने में दो फ़ोन तो लॉन्च करता ही है। तो फ्रेंड अब हमें रियलमी के एक्स सीरीज में एक्स नाइन और एक्स नाइन जी टी देखने को मिलेगा। एक्स नाइन जो है प्रोसेसर इसका पावरफुल आएगा और एक्स नाइन जी टी है इसमें कैमरा पावरफुल होगा। पहले हम बात कर लेते हैं एक्स नाइन का। तो फ्रेंड इसमें हमें डिस्प्ले देखने को मिलेगी सुपर एमोलेड विथ 120 हर्ट्ज के साथ। Realme X 9 में क्वाड 64 मेगापिक्सल का क्वाड कैमरा हमें देखने को मिलेगा और इसकी बैट और इसकी बैटरी पैंतालीस हजार पैंतालीस सौ एम एच की होगी। अब हम बात कर लेते हैं Realme X nine G T master अब हम बात कर लेते हैं Realme G T master edition की। तो फ्रेंड इसमें कैमरा हाईलाइट होने वाला है इसका, जिसमें है ट्रिपल ट्रिपल रियल कैमरे देखने को, ट्रिपल कैमरे का सेटअप देखने को मिलेगा हमें। जो फर्स्ट कैमरा होगा इसका 50 मेगापिक्सल का होने वाला है और इसका प्रोसेसर है स्नैपड्रैगन का 870। तो फ्रेंड अब मैं इसकी लॉन्चिंग डेट आपको बता दूं। तो फ्रेंड हमें जुलाई में ये मिड एट नंबर की लिस्ट में Xiaomi की साइड से, उसका नाम है Mi 11Pro। Friend इसमें हमें प्रोसेसर देखने को मिलेगा स्नैपड्रैगन का एट एट हंड्रेड एट्टी एट। इसमें डिस्प्ले है सिक्स पॉइंट एट इंचेस का super AMOLED display with 120 twenty hertz के साथ में। फ्रेंड, इसका कैमरा प्राइमरी कैमरा जो होने वाला है 50 मेगापिक्सल का और सेकंड कैमरा है 8 मेगापिक्सल का टेलीफोटो लेंस और थर्ड है हमारा 13 मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड लेंस। फ्रंट में 20 मेगापिक्सल का कैमरा हमें सेल्फी के लिए मिलेगा। और फ्रेंड, अब हम इसकी बैटरी की बात कर लेते हैं। इसमें 5000 हज़ार एम एच की बैटरी है और इस इसमें फास्ट चार्जर देखने को मिलेगा जो कि है 67 वाट का फास्ट चार्जर। और फ्रेंड, अब मैं इसकी लॉन्चिंग डेट आपको बता दूं जो कंफर्म हो चुकी है 26 जुलाई को। फ्रेंड, अब हम बात कर लेते हैं जो इस महीने में लॉन्च हो भी सकते हैं और नहीं भी हो सकते हैं, जो हमारे ला, लावा के हैं या माइक्रोमैक्स के बोल सकते हैं या फिर इन्फिनिक्स के। तो हमारा टू सी आ जाए या फिर टू बी आ जाए। और फ्रेंड, इन्फिनिक्स में हमारा है और ये बहुत दिनों से हमें वेटिंग वेटिंग करवा रहा है। और फ्रेंड, अब टेक्नो की बात कर लेते हैं। टेक्नो के साइड से भी Phantom x हमें देखने को मिल सकता है इस महीने में। तो फ्रेंड, कैसी लगी हमारी वीडियो कमेंट करके ज़रूर बताएं और इस लिस्ट में जो भी आपको पसंद आया फ़ोन या आप लेने वाले हैं कमेंट करके ज़रूर बताएं।
फ्रेंड अब हमारे।
और फ्रेंड, हमारी वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो इस वीडियो को लाइक ज़रूर करें और सब्सक्राइब करना ना भूलें। इस वीडियो में बस इतना ही। अब मिलते हैं हम नेक्स्ट इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ में। तब तक के लिए take care and bye bye.